पीप्रा सुपॉल से मुहम्मद आजात की रिपोर्ट बेरहम पती ने पत्मी की गलारेद करकी हत्या निर्दई पती की द्वारा पत्मी की गलारेद कर निर्मम हत्या कर देनी का मामरा सामने आया है हालांकि घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस घटना अत्थर पर पहुँच तब को कबजे में लेकर आरोपी पती कोफी गिरफतार कर जाप सुरू कर दी है ये घटना पीपरा थाना छेतर के दो वियाही वार नमबर एक नालपुर गाउं की है जहां बताया जाता है कि 45 वर्षी गुलेशा खातुन की हत्या उसके पती मुहमद सलामत नहीं कर दी है मौत के बाद उसके घर कोड़ा मचा हुआ है मिर्तका की बेटी का रो रोकर बोड़ा हल है मिर्तका की पिता ने आरोप लगाया है कि उसका दामाद मुहमद सलामत साफी नहीं अपनी पत्नी गुलेशा खातुन की किसी धारदर हत्यार से सहयोगियों के साथ मिलकर गुलेशा की बेरहमी तिकला रेट कर हत्या कर दी है जिसे से उनकी मौत घटना स्थर पढ़ी हो गई मिर्तका की पिता मुहमद जहरूती ने बताया कि चार दिन पहले भी उसका दामाद डुमरी चौक पर गांजा पी रहा था तो उसकी बेटी ने मना किया था था कि चार दिन के अंदर कला काट कर मार देगा धान्की को चार दिन बीता भी नहीं उसकी बेटी को उसका दामाद ही बेरहमी से उसे मौत के घहाट उदार दिया इधर पीपरा पुलिस ने तौरिप कारवाई करती वी आरोपी पती मुहम्मद सलामत को गिरफतार कर पूछतार सुरू कर दी है नहीं है कि खिलाएव घरतार सुरू भर है कर दो नहीं हो है अहले बर्यत सताठेíve वहनब के थांड़ मेशनल मन्यापय जो कर दो भिग शिदू मोग उतकी श्त Izraari मैं ठैसे मैं भूना ऑगछेंद रडी तैसा सा शिह भी वना को श्क्रोड ओरी तॉ उसलिम्स हाव् कर बाभ और था खोंदे भी आपकर श्क्रोल है कितने बज़े रात की घड़ना है आप अगल मोयल के लोगों को बुलाए थे अगल में गड़ना पिटी जाया था एकी दों से आया तो अगल मागी की नम्पियों ना घटना घरले जनकाली साथ औरा कन्यों ना बावा तो कान पर रहे अवाल में सूत लराएगे इगोंडर सवाइब कावर व्यागा काट दलागे तू कदरा तू कदर आख दू चूबे ले जाचेल गेल है जाल कादी में चला था ना बावारत काई ले या तो कली में आपोन ना रहा रहा रही हो या आ यहा है तो ना है या यहा है याप का दमाद बूला था तो गजओ पिये तो हुआ था आदो दिया बहुत चेह इसलें बक्समा काई की क्षोल दिया है काई कि इसके धर में जुलि में जह्ट में स्राव में डेर आपकर किसा इस नाम बोले बबापका अलाओ आओ अटा दोमा सलमात हना